अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। तो आज हम यहाँ पर देखेंगे कि lemongrass को कैसे सुखाया जाता है और इसे कैसे स्टोर करके रखा जाता है। तो अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है और बारिश आने वाली है, तो बारिश के लिए हम इसको सुखा कर रखेंगे। तो मेरे पास lemongrass का बहुत ही बड़ा सा पौधा है, लंबा सा पौधा है, तो इसको मैं इस तरीके से कट कर लूँगी। सारे lemongrass को कट करके रख लूँगी, क्योंकि बारिश में ये फिर अपने आप से नई नई पत्तियाँ इसमें आने वाली हैं। तो यहाँ पर हमने सारे lemongrass को कट कर लिया है और इसमें से चुनकर जो भी इस तरीके की ख़राब पत्तियाँ हैं इसको हम कैंची की मदद से कट कर लेंगे और जो अच्छी वाली होंगे उसको हम रख लेंगे और इसके बिल्कुल छोटे-छोटे से टुकड़े कर लेंगे, क्योंकि इसके छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे तो ये सूखने में भी आसान होगा और इसे स्टोर करना भी बहुत आसान होगा। तो इस तरीके से छोटे टुकड़े इसके हम कर लेंगे। तो ये देखिए, सारे lemongrass को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और एक बर्तन में हम पानी ले लेंगे और पानी से हमें इसे वॉश करना है, अच्छी तरीके से धो लेना है ताकि इसमें जो धूल मिट्टी हो या थोड़ी सी भी गंदगी हो वो साफ़ हो जाए। तो पानी में डालकर इसको अच्छी तरीके से हम धो लेंगे। तो इस तरीके से हाथों से इसको मसलते हुए अच्छी तरीके से हिलाते हुए अच्छी तरीके से इसको धो लेंगे। तो ये देखिए, हमने इसको अच्छी तरीके से धो लिया है। और हमारे पास ये वेजिटेबल बैग है, फ्रिज बैग, जिसमें फ्रिज में सारी वेजिटेबल्स रखी जाती हैं और ये नेट की होती है। तो इसमें हम सारे lemongrass की जो पत्तियों को हमने काट कर रखा है इसको हम इसमें डाल देंगे ताकि इसमें से सारा पानी जो है इसका निकल जाए और इसे धूप में हम अच्छी तरीके से इसको सुखा सकें ताकि पत्तियां जो इसकी है हवा से उड़े नहीं और एक ही जगह रहे और आसानी से इसमें सूख जाए। तो ये देखिए, सारे lemongrass को हमने इस बैग में भर लिया है और इसको अच्छी तरीके से ज़िप को बंद कर देंगे और इस तरीके से इसको फैला लेंगे और इसे हम धूप में चार से पाँच दिनों के लिए रखेंगे। तो और चाहे तो एक दिन में भी ये सूख जाता है, लेकिन तीन से चार दिन अगर रखेंगे तो ये और भी अच्छी तरीके से सूख जाता है। तो ये देखिए, धूप में हमने इस तरीके से इसको रखा हुआ है।
तीन से चार दिन हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छी तरीके से ड्राई हो चुकी है, बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिस्पी होकर सूख गई है। तो ये देखिए, इसकी हम चाय में इसको यूज़ कर सकते हैं सर्दियों में और बारिश के मौसम में इसकी चाय बनाकर पी सकते हैं और सूप बनाए तो सूप में भी इसे डाल सकते हैं। तो ये अच्छी तरीके से सूख चुकी हैं। तो चलिए अब हम इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में अच्छी तरीके से स्टोर कर लेंगे ताकि कि बारिश के मौसम में हम इसको अच्छी तरीके से इसकी चाय बनाकर, सूप बनाकर पी सकें। और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है, तो आप भी इस तरीके से इसको ज़रूर सुखा कर रखें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं।